आज के ये वीडियो में हम लोग कुछ स्पेशल अनॉंसमेंट करने जा रहे हैं यसे कि अभी अभी सबको पता है कि CSET जैन 2022 का रिजल्ट आ गया है और काफी सारे स्टूनेंट्स ने बहुत अच्छे स्कोर करके अपना फर्स्ट लेवल जो था CSET का CS जर्नी का वो पास आउट किया होगा So first of all congratulations to all of you ठीके जोने ने अच्छे स्कोर करके अपना फर्स लेवल क्लियर कर दिया है बट आज हम लोग बात करेंगे ये वीडियो के अंदर वो students के लिए जिन्होंने अपना first attempt जो दिया था या जो भी attempt था तुमारा CSET का वो अगर आप clear नहीं हो पाए हो तो how is tutorials is going to help you out in this particular situation देखो पास होना फेल होना ये तो obviously होते रहता है life में बट कुद को demotivate नहीं करना है और obviously आपको एक helping hand की जरुवत है at this particular stage because आपको भी proper अच्छे तरीके से preparation करके जो next attempt आएगी May 22 में आपको वो अच्छे से appear करना है और full confidence के साथ appear करके वो level को clear करना है so obviously ace tutorials आपको यहाँ पे help करेगा उस चीज़ के लिए तो हम लोग वो students के लिए एक particular facilities देने जा रहे है जो fail हुए है जिन्होंने अपनी attempt clear नहीं किये so being a student आपको हमसे क्या चाहिए student क्या expect करता है कि हमको lectures चाहिए हमको notes चाहिए हमको practice करनी के लिए MCQs चाहिए हमको latest current affairs भी चाहिए यह सब चीज हम आपको provide करेंगे तो first of all मैं बात करता हूँ lectures की तो हमारा जो भी अभी में attempt के लिए session start होगा lecture start होगे वो definitely आप बैठ सकते हो बराबर वो totally आपको free of cost होगा ठीक है उसके लिए आपको कोई additional pay करने की जरूतनी additional कोई भी fees नहीं लगेगी उसकी तो lectures हम लोग आपको proper तरीके से पूरे provide करेंगे full syllabus आपका cover किया जाएगा दूसरी चीज़ second चीज़ चाहिए आपको notes each and every subject की हम आपको proper updated notes भी provide करेंगे ठीक है फर्ड चीज़ आपको चाहिए practice करने के लिए mcqs test series के form है तो आप हमारे app पे भी जा सकते हो इस tutorials पे वहाँ पे काफी सारे mcqs आपको available कराके देंगे plus आपको class में भी जब आप join करोगे तो आपको test series यहाँ भी देने बिलेगी तो आप वहाँ पे भी exams दे सकते हो so that आप जितने से उतने जादा mcqs होंगे उतने आप practice कर सकते हो हम on an average 5000 plus mcqs practice कराते हैं ठीक है एक particular CICED की examination में तो वो भी आपको 5000 mcqs practice करके जाओगे तो obviously confidence automatically आपका boost हो जाएगा and the last most important fourth point that is current affairs ठीक हो current affairs exam में अपने देखा होगा कि latest जो भी events और scenarios होते है वो सब पूछे जाते हैं ठीक है तो वो सारी चीज़े भी हम आपको updated मन्त तक देंगे जैसे अगर में मन्त में आपकी exam है तो हम April 2022 तक के आपको current affairs notes plus video आपको दोनों provide किया जाएगा videos तो वैसे भी आप देख सकते हो हम हर मन्त ली videos जो current affairs के होते हैं month wise वो हमारी YouTube channel पर upload करते ही है अब आपस भी देख सकते हो लेकिन अगर उसकी notes भी आपको चाहिए तो वो भी आपको updated notes month wise current affairs की जोईटिंग शायद कोई देता नहीं है वो हम आपको provide करेंगे so that आपको updated current affairs पढ़ने मिलेंगे because current affairs का एक सबसे बड़ा issue यह होता है कि student currents अपर ढूणने जाता है ना उसके पास बहुत content साथ में आते है फिर समझ में नहीं आता है कि इसमें से refer कितना करना है क्या नहीं करना है so हम सारी चीजे आपको एक sort out करके proper filter करके आपके हाथ में दे देंगे आपको सीधा वो ही refer करना है तो यह सारी facilities जो student fail हुए है उन के लिए हम लोग देने जा रहे so please आप यह सारी facilities को avail कर लो so that आपका जो next attempt है EET का वो आप successfully clear कर सको और आगे CS की journey में जा सको तो इसी के साथ यह video हम लोग यहाँ पर end करते है join जरूर करना जो भी EET की हम यह facilities आपको दे रहे because यह आपको बहुत जादा help करेगी ठीक है? Thank you very much